हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप आज मैं आप लोगों को सेव पूरी बना कर दिखाऊंगी ये बहुत ही जटपट बनने वाला नास्ता है और लोग इसको बहुत पसंद करते हैं तो फ्रेंड्स अगर मेरी रेस्पी आपको पसंद आए तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजेगा तो चलिए शुरू करते हैं उसे पूरी बनाने के लिए हमें चाहिए मैदे की बनी हुई पूरियां जो की आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएंगी और उबले हुए आलू कटे हुए छोटे छोटे पीस में दही लाल मिर्श पाउडर चाट मसाला जीरा पाउडर बेसन की सेव धन्या की हरी चटनी गोड और इमली की बनाई हुई चटनी और पतले चौप किये हुए प्याज टमाटर चौप धन्या छोटे छोटे बारी कटे हुए अब आलू को पहले हम हलका सा नमक डालके उसको अच्छे से मिला लेंगे अब प्लेट में पूरियों को रखेंगे आलू डालेंगे अच्छे से सारी पूरियों पर रख देंगे अच्छे से उपर इसके डाल देंगे अब दही डालेंगे मीठी चटनी डालेंगे इमली की धनिया की चटनी डालेंगे जीरा पाउडर डालेंगे चाट मसाला डालेंगे लाल मिर्च पाउडर डालेंगे प्यास को डालेंगे उपर से टमाटर डालेंगे कटे हुए अब हम उपर से सेव को अच्छे से डाल देंगे और कटे हुए धनिया से उपर से गार्निश करेंगे उपर से डाल देंगे तो फ्रेंड्स मेरी सेव पूरी बिलकुल तयार हो गई है और ये देखिए कितनी देखने में सुन्दर लग रही है तो फ्रेंड्स अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले थैंक्यू फच्सक्तर देखिवा करुवाल